नमस्कार आप सभी दर्शेकों का स्वागत है आपके अपने चानल एस्ट्रो मित्रम में इस वीडियो में दिखाई गई उप्यूप की गई अथवा प्रकाशित की गई सामगरे एस्ट्रो मित्रम के साथ पंजी कृत संबंधित लेखक जेतुशी से संबंधित है इस वीडियो को केवल देखने के लिए यूट्यूप से एक्सेस किया जा सकता है और इसे पुना किसी भी माध्यम से प्रकाशिती अवित्रित करने के समस्ता अधिकार आश्ट्रो मित्रम के अधीन है अश्ट्रो मित्रम में आपका स्वागत है मैं हूँ जोतिश चारिया आनंद नित्य प्रतिदिन की तरह हम अपने कारिकाम अश्ट्रो मित्रम में फिर उपस्तित्यू है आईए हम बात करते हैं 31 दिसम्बर 2018 के पंचां की इस्थितिू आईए हम सबसे पहिले आज जो तित्य ओ दश्मी है नक्षत जो है चित्रा है करण जो है वरेञ्ण और विष्टी है योग जो है वो सूकर्मा है आज का वार जो है वो सुंबार है सूर्य उदय साथ बचके एक मीट और पच्चिस सेकंड पर है सूर्य अस्त सत्रा पेतालिस दो पर है और चंद्रमाजोय तुला राशी में आपकी राउ के नक्षतर में ब्रह्मण करेंगे जो रितु जह है शिशी रितु है दिल काल 10-43 से थिस है विक्रम संबंत 2075 है राउ काल 8-21-22 से लेकर के 9-42 तक रहेगा और दिशाशूल रहेगा पूर्ब मित्रों ये थी आज के पंचांग की इस्तिती है आए हम बात करते हैं बारा राशियों के संबंद में आउंDonald 2-12 से परासियों की जब हम चर्चा करेंगे तो सबसे «पहले हमारे मेष्वाड राशी मैष्य राशी के हम डिस्करशन जन्द करेंगे तो आज की जो मेष्य राशी की जो है वह आज चंद्रमा और तुला धसी चीजों पर लड़ाई जगड़े हो रहे हैं तो ऐसी कंडिशन में थोड़ा सा जोतिशी एडवाइस ही है कि अपने कन्फीजिन को बंद कर दीजिए अपने कूशंकाओं को बंद कर दीजिए अपने अंदर जो बहुत सारी चीज़ें आपने कच्रा भर रखाए उसको सब को कर देंगे तो निश्ची तुरुप से आज का दिन उत्तम जाएगा यानि आज अपने सब्तम घर को सुधारना है सब्तम घर में चंद्रमा होने के कारण राओं के नक्षत्रम होने कारण इस्टम मित्र पत्नी सब के लिए आपने थोड़ी सी गलत फेमिया या थोड़ा सा स मिश्चो तुरुप से दिन अच्छा जाएगा साथ ही साथ थोड़ा सा मन आप अपने घर के भार या आफिस के भार थोड़ा सा गाय कुत्ते के लिए पानी का होद बना दीजिए आज के दिन आपके लिए शुब हो आई हम बात करते हैं व्रश्य व्राशी वालों की जब ह हम बात करेंगे तो आज उनके छटे घर में नोक्री का दिने नोक्री जौइनिंग का दिने किसी प्राइवेट सेक्टर में आपकी नोक्री का अपाइंडमेंट लेटर आपको मिला है और आज आप उसको जौइन करने वाले जो दूतरे लोग हैं आज कहने के प्रतीज आमें लेकर के अपने काने को चारों तरफ से महनत करने की सोच रहे Quin उ नहीं बिदलता लेकिन प्रियास हमें तो सफलता मिलेगी आज की ना टेनों के लिए통 आई एम बात करते हैं मित्वनाशी वालों की मित्वनाशी वालों की जब हम बात करते हैं मित्रों तो आज जो उनकी इस्तिती हम देख पा रहे हैं तो पंचम घर में शुक्र बेट करके आज शेयर बजार में जॉइंड होने की बात करता है कमिशन की बात करता है दलाली की बा लेकिन साथ में साथ आप थीरे से स्टार्ट करें क्योंकि कोई भी बच्चा सीखके नहीं आता है दिरे दिर अनुगों बरता जाता है आप यह नहीं सोचे कि नई लाई नहीं नहीं आपको सफलता देगी आज के बिना आपके लिए मंगल में क्या करना चाहिए आज आपको आज आपको बर्गत का पेड़ लगाना चाहिए बर्गत के बच्चे की तरफ पालना चीए निश्चत रूप से आपकी उन्नती होगी आई आए हम बात करते हैं करकर बात करेंगे तो आज आप अपने घर में अपने लोगों के साथ बेटकर करके किसी लड़की के लिए आपकी बच्ची के लिए जिस्ता देखने जा रहा हैं सामुई कुरूप से सब परिवार के साथ जा रहे हैं उसकी चानबीन करने जा रहे हम आपको बताना चाहते हैं कि लड़का बहुत बढ़ी है बिना किसी दिक्कत कर आप जाईए चानबीन करके आईए और यह जिस्ते को अपने पारवरिक परणायमे सूत्र में बांद जीजि स्थेव सेवन करके घर से भार निकलेंगे आज का निकलेंगे आज का दिन उट्म रहेगा आए हम बाद करते हैं सिंग राशी वालो की सिंग राशी वालो की जब हम बात कर एंगे तो आज यీस्टरे घर में शुक्र बैट करके आपके पुराने अनुबंदों को तोड करके नए अनुबंदों को कर रहा है यानि पुराने जो अग्रिमेंट है आज खतम हो जांगे और नए अग्रिमेंट की चर्चा होगी, नए डिसकरशन होगे नए आयाम इस्तापित करे लेकिन थोड़ा सापने छोटे भाई की यदि सला लेकर के काम करेंगे तो निश्चत उसे आज का दिन मंगल माई जाएगा क्या करना ची आज आपको एक नीम का पीड लगाना ची नीम के पीड लगाने के साथ साथ उसको बढ़ा करें साथ ही साथ घर से निकलते वक्त करना ची आज आपको घर से ले भोजन लेकर के आपके जो वरद आद्मियों साथ साल यसी साल का वरद आद्मियों सको भोजन कराएंगे तो निश्चत अब आज का दिन उत्तम जाएगा आई हम बात करते हैं तुलाराशीवालों की जब हम बात करेंगे तो आज उनके लगने में रहूंबेट करके बहुत सारे कन्फिजन देता यानि आज आप अपने विचार बिल्कुर के लिए निया आपका आपका एटिटूट के लिए निया आज आपने आपने घूमसुम बढ़ा हुए और घूमसुम बन करके आप क्या चाहते हैं आप ही को नहीं मालूम कहीं नहीं के अनकंफर्टेबल फिलिंग हो रही मत्रों अनकंफर्टी फिलिंग दो तरस होती है भारी जगत से अंत्रिक जगत से तो आपको आंत्रिक जगत से फिलिंग है आज अपने आप में अनकंफर्टेबल फिलिंग करें इस अनकंफर्टेबल फ साथ थोड़ा सा समय बिताएंगे अपने बड़े बुड़ों का अश्रवाद लेंगे तो निष्ट तुरुप चाज का दिन उत्तम जाएगा साथ इसाथ नदी में ब्रेड जो मचलिया रहती हैं को ब्रेड खिलाएं आटे की गोलिया दे तो आपके लिए उत्तम रहेगा आपने आपसे कुछ नए दोर की जिंदेगी चाहते हैं उस बड़े हैं उस मद्भेध को दूर करने के लिए थोड़ा सा अपनी सोच को बदलिये थोड़ा सा मॉडरन हो जाईए थोड़ा सा आपने आपको परिवरतन कर लीजिए तो निष्चित रूप से आपके लिए फा अज आपको अपने आपको बदलने की जरुर्वत है यदि आप अपने वीचारों को पुरानी चीजों को बदल लेंगे , आपके परिवार में शान्ती रहेंगे क्या करना चीए आज आपको सब परिवार के साथ मिल करके किसी होटल में रेश्टोरेंट में भोजन करने जाए और सबसे अपने विचारों को खुला रखें और पुरानी चीज़ों को छोड़ दें आज के दिन आपके लिए शुब रहें इह हम बात करते हैं धनुराशी वालों की जब हम बात करें तो आज अगर यह चीज़ बोल देता तो आज अपनी भानी को थोड़ा सा अननेसरी दूसरों को सला देना बंद कर दें अपने लिए थोड़ी सी एनरजी बचा के रखेंगे तो निश्चित रूप से प्रगति होगी आज का दिन आपके लिए शूब है क्या करना चीए आज आज आप अपने आप से सबसे पहले अपने आपको चेंज करें अपने विचारों को दूसरों की जगाए पहले खुद को चेंज करें तो जोग रिखती खुद को बदल सकता दुनिया को बदल सकता है तो अपने अंदर थोड़ा सा एंप्लिमेंट लाएं अपने अंदर थोड़ा सा परिवर्तन लाएं अपनी सोच को बदले यही आज के लिए बहुत महत्पूर है आज के दिन आपके लिए शुब रहे मकर राषि वालों की जब हम बात करेंगे तो आज उनकी चंद्रमा की पोजिशन हम देखते हैं तो चंद्रबा संद्रिधा में बेठा है सैसा कोई चीज नहीं जिसका इसकोप नहीं क्योंकि लोगों की यदी आध्यात्मिक्ता इस त्थी पीले एकाद पूजापाट की दुकान हो आज दुकानों की संक्या निरंतर बढ़ रहें और सब खापी रहें सब कामा रहें कोई दिक्कत नहीं तो आज दिया आप अध्यात्मिक किसी पूजापाट की सामगरी की दुकान खोलना चाहते हैं तो बिल्कुल आप खोल लीजिए यह दुकान आपको फूबारा रहेंगी अच्छी रहेंगी कोई दिक्कत नहीं है बट बड़ों का आश्रवाद लेके काम करेंगे तो निश्ची दुक्च आज का दिन शुब होगा क्या करना चाहिए घर से निकलते हैं वक्त थोड़ा सा पूरुदिशा की तरफ निकले साथी साथ थोड़ा सा जीरा काकर निकले और अपनी कमाई का 2% हिस्सा गरीबों में दान करते रहें आज के दिन आपके लिए शुब रहें आए हम बात करते हैं कॉम्बो राशी वालों की जब हम बात करेंगे तो आज जो है चंद्रमा उनके तुला राशी में बेट करके आज उनके राहों के नक्षत में बेट करक आज आज आपको धर्म से जोडने के बात करता है ज्यान से जोडने के बात करता है अध्यात में से जोडने के बात करता है अध्यात में के सिद्धानतों को फालो करने के बात करता है हो सकता है किसी भागवत में आप प्रवच्चन सुनने जाए वो प्रवच्चन के कोई लेकिन यह ग्यान टोटल धर में से जुड़ावा है आज के दिन आपके लिए मंगल में हो क्या करना चीए किसी ब्रह्मन वेतपाटी ब्रह्मन को के वस्त्र का दान करें थोड़ा सा जूते दें जूते चपल जो भी आप दान कर सकते हैं जूते देने से मतलब उनका जूते च करते हैं मीन राशी वालों की मीन राशी वालों की जब हम बात करेंगे तो आज उनके अश्टम घर में चंद्रमा बेट करके बड़े बड़े टेंडर दिलवाने की बात करता अने एक्सपेटेड बड़ा टेंडर आपका खुलने वाला है जिसकी संभावना आपको गुण देने वाला एक चमत कारिक गिफ्ट देने वाला चमत कारिक आपका काम होने वाला जो आपके लिए बहुत प्रकति शिल रहेगा उन्नती रहेगा बस आप इतना ध्यान करें कि अपनी कमाई का 2% इससा धान करें और अपने साथ जुड़े वे हर वेक्ति का ध्यान र हमें आशा है कि यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब करें हमारा चानल एस्ट्रो मित्रम एवं किसी भी प्रकार की समस्या या जोतिश से संबंदित जानकारी के लिए हमें संपर्क करें आपकी सहायता को सदेव तत पर हमारी कुशल टीम आपसे जुड़ने की आशा करती है धन्यवाद आपके समय के लिए